तेरह की जो भयानक तरासदी का दौर है वो याद है जब आप गुजरात के मुख्यमंत्री थे आपने स्वरो पर्थम उत्राखंड की साहता के लिए और केदारपुरी के पुन्ह निर्मान के लिए आप आगे आये थे आपने हाथ बढ़ाया था का जाता है कि भगवान को भक्त से अधिक कोई पिर्या नहीं होता है यह भगवान सीव का यह आशिरवाद है कि उन्होंने अपने प्रम भक्त को अपने धाम के पुना निर्मान के कारे के लिए चुनाए है श्री केदारपुरी का पुना निर्मान आधनी प्रधान मंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट रहा है जो कि आपके बिजन नितो त्यों संकल्प का सर्वसेश दारण है यह बाबा केदार और देवभूमी के परति आपका विशेश अनुरागी है जिसके कारण से पिछले पांच बरसों में सैकड़ों करोड रुपे के पुना निमान के कारे केदारनात में हुए है आपके निर्देशन में केदारपुरी में जहां परतम चरण में 225 करोड रुपे के कारे हुप्पून हो चुके हैं जिसका आज आपके दोरा लोकारपण होना है वहीं 184 करोड रुपे के कारे दिर्ती चरण में गतिमान है जब ये दूती चरण का काम पूरू हो जाएगा अप्रेल महां से दिर्ती चरण का काम भी प्रारम होगा इसके साथ ही बदरिनाथ धाम के मास्टर प्लान के लिए 245 करोड रुपे की धर्नाशी शुकरित आपके निर्देशन में हो चुकी है वहीं गंगोतरिय यमनोत्री के लिए भी करोड रुपे के कारे शुकरित हो चुके है यह इस बात का परभाण है कि हमारे प्रधानमंतरी जी जो कहते हैं जो सोचते हैं वही अंतोगोत्वा करते हैं। आती संस्कृति का मान सम्मान एवं स्वाभी मान संपूर्ण विश्व के अंदर बढ़ रहा है। तथा भारत विश्व गुरू के पत पर पुना अरुड होने के लिए तयार हो रहा है। आज पूनता की और बढ़ रहे हैं। चाहे वो राम मंदिर का मुद्दा हो चाहे धारा 370 का मुद्दा हो तीन तलाक का मुद्दा हो या सकति साली भारत के संपूर्ण विकास की बात हो ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। उत्राखंड के प्रती आजणी प्रधान मंत्री जी का प्रेम किसी से छुपा हुआ नहीं है। आप उत्राखंड की छोटी सी छोटी समस्या से भली बाती आउगत हैं। अभी कुछ दिनों हमारे प्रदेश के अंदर भारी ब्रिष्टी होने के कारण से कई जन्पदों में ब्यापक जन्हानी धनानी हुई है। तब भी आपने नेमित रूप से दुर्भास पर मुझसे आपदा के संबंद में और बचाओ कारियों की लगातार आप समिक्षा करते रहे हैं। आपने तुरंद तीन एयर फोर्स के यहाँ पर हेलीकप्टर भेजे और तीन हेलीकप्टरों के कारण से हमारे यहाँ पर पांच सो से भी जादा लोगों की जान बचाई जा चुकी है। उसमें तमाम लोग सेना के भी आपके इनर्देशन में यहाँ पर काम कर रहे थे। रेल पहुंचाना और रेल को देखना भी एक सपना होता था अभी भी मैं पिछले दिनों देवाल के बच्चों से मिला था जिन्हों ने अभी तक भी रेल नहीं देखी थी, वो पिछले वर्थ देहरादून रेल देखने के लिए आये थे, तो जहां मोधी जी ने सपने को साक पहाड में रेल को देखने का रिसी केस से कण प्रियाग रेल प्रियोजना पर कारे तेजी से चल रहा है वही सामरी केवं भोगलिक द्रिष्टी से महत्तपुन प्रियोजना जो 154 किलोमेटर की है टनकपूर से बागेस्वर उस योजना को भी आपके मिर्देशन में मंजूरी मिल चुकी है इसी तरह चारधाम ओल वैदर रोड है भारत माला प्रोजेक्ट पर तीब्र गती से काम चल रहा है चारधाम यात्रा उत्राखंड के लिए लाइफ लाइन है और यह प्रियोजना है जहां चारधाम यात्रा को सुगम बनाएंगी वहीं परेटन को बढ़ावा देंगी वही हमारी अर्थव्योस्ता में भी करांतिकारी परिवर्तन भी लाइंगी आज इस मंच के माध्यम से मैं हमारे प्रदेश के कुमाउं छेत्र में एमस का सेटलाइट सेंटर खोलने के लिए भी मानी प्रधान मंत्री जी को देवभूमी की समस्त जनता के ओर से धन है पाल के लोगों को भी अपना इलाज करवाने में अत्यनता फायदा मिलेगा इसके साथ साथ मानी प्रधान मंत्री जी के मार दिश्यर्द में हवाई शेवाओं के साथ उत्राखंड के सुदुर्वती छेत्रों को एयर कनेक्टिविटी से जोड़ने का काम तेजी से किया पिछले दो वरसों से हम करोना महमारी से जूज रहे हैं परन्तों आपके नेतोत में जहां हमने एक और इस महमारी से डटकर मुकावला किया है वहीं विकास की गती को भी आगे बढ़ाया है यह माननी प्रधान मंत्री जी का नेतोत है कि देश में दुनिया का सबसे बड़ा कोविड वैक्सिनेशन अव्यान सबको वैक्सिन मुथ मैक्सिन चल रहा है पूरी दुनिया आज इसकी सराना की जा रही है हमारे प्रदेश ने सफलता पूर्वा कोविड की पर्थम जोट को लगाने का लक्ष समय से पूर्वी 10% प्राप्त कर लिया है सातरी दूसरी डोज भी 50% से अधिक लगाने में हम सपल हो चुके हैं शिक्स्या जनस्वास्त बिजली पानी कनेक्टिविटी रोजगार महिलायों बाल विकास खेती किसानी सीचाई हर छेत्र में उत्राखंड ने पिछले पांच बरसों में अभूत पूरुत तरक्की किये हैं माननी प्रधान मंत सरोजगार योजना नेनो उद्यम योजना के माद्यम से लाखों वेरोजगारों को सरोजगार तथा आत्मिजरा भारत के लक्षी को प्राप्त करने की और हम आगे बढ़ रहे हैं कोरोना महामारी से प्रवाइद परेटन चिकिस्सा किरसी सहीद विविन्न छेत्रों को 600 करो इस योजना से 3.5 लाख से भी ज्यादा लोग अभी तक अपना इलाज करवा चुके हैं लावानी तो चुके हैं साती 460 करोड रुपे की धनासी अभी तक इसमें खर्च हो चुकी है हमारी सरकार ने सरली करण समाधान निस्तारी करण यम संतुस्टीन चार मंत्रों को लेकर जीरो पेंडेंसी और सिंगल विंडो सिस्टम विक्सित किया है जिससे लंबी समस्याओं के समाधान में सायता मिली है मानी प्रदान मत्री जी के अपेक्षय अनुसार हम बर्स 2035 तक जब उत्राखंड 25 बर्स का होगा हम शिलवर जब ली जब मना रहे होंगे उत्राखंड इस्तापना का रजट जैन्सी वर्स उस वर्स मना रहा होगा तम हम देश का सर्वल से स्ट्राज्य बनाने के लिए संकल्प बद हैं इसके लिए हम विकल्प रही संकल्प के मंत्र को ध्यान में रखकर दिन रात कारे कर रहे हैं मानी प्रदान मंत्री जी हम आपको विश्व दिलाते हैं कि आपके द्वारा किये गए, दिये गए मंत्र सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास को अपना कर आपके सपनों का नया भारत बनाने में हम रामसेतु निर्माण में गिलरी के समान अपना पूरा योगदान तेते रहेंगे। भाईयों और बहनों आज गोबर्दन पूजा भी है जिसकी आप सभी को हर्दी बदाई आज का दिन भगवान श्रेक्षी की उपास्तना का दिन तो ही साती गाय प्रवत युम प्रकृति की उपास्तना का दिन भी है यह महान सयोग है कि आज के दिन हमें बाबा केदार के दर्सन तथा संकराचारी जी की समाधी के पुननिर्माड युम प्रतिमा इस्तापना के महान कारे के साक्षी बनने का सौबा के प्राप्त हुआ है भाईों बहनों कली हमने दीप पर मनाया जिसकी मैं आप सभी को बढ़ाई देता हूं और कभी अंत मैं कभी गोपाल दास नीरत के इनी सब्सक्राइब के साथ अपनी बाणी को विराम देता हूं कि जलाओ दिये पर रहे ध्यान इतना अंधेरा धरा पर कही रहे न जाए जैवावा केदार जैभारत जैव उत्राखंड आपका बहुत-बहुत धन्यवाद्सा अब वक्त हो चला है श्री केदार नाधाम में पुनह निर्मान के अंतरगत प्रस्तावितकारों के लोकारपन का मैं मंत्रित करना चाहूंगी भारत की शान और विश्व के सबसे लोकप्रिय प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोन्ती जी से साथ में महामहीम राजय पाल उत्राखंड और उत्राखन के मुख्य मंत्री शी पुश्कर सिंग्धामी जी के साथ-साथ मंचासीन मंत्री गंड से कि वो मेरे दाई और शीकेदार नाधाम में पुनह निर्मान के अंतरगत प्रस्तावित कार्व करमों का लोकारपन करें एक बर जोरदार तालियां उन पांच योजनाओं के लिए जो माने निये मोदी जी की परिकल्पना से पून हुए हैं तो जैसे कि हम सब देख रहे हैं कि हमारे मंत्री गन लोकारपन करने जा रहे हैं श्रीकेदार नाधाम में पुनह निर्मान के अंतरगत प्रस्तावित कार्यों का एक बर जोरदार तालियां जिन पांच योजनाओं का लोकारपन किया जा रहा है वो है श्री आदि गुरु शंक्राचारे समाधी की स्थापना सरस्वती नदी के तट पर बाढ़ सुरक्षा तथा घाटों के निर्मान एक बर जोरदार तालियां तीर्थ पुर्रोहितों के आवास मंदाकिनी नदी तट पर बाढ़ सुरक्षा तथा गरुट चट्टी के लिए मंदाकिनी नदी पर साथ मीटर पुल के निर्मान और वास्तफ में आज बहुत ही खुशी का पल है कि हमारे देश के प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधिर की जी के करकमनो द्वारा श्री किदार नाधाम में पुनर निर्मान के अंतरगत प्रस्तावितकारों का लोकारपन किया जा रहा है और साथ ही किदार नाधाम में कि वास्तव में बहुती खुशी का पल है गौरफ के यह अनमोल शण है हम सभी के लिए कि बाबा के दार के दर्शन के साथ साथ हमारे देश के सबसे हमारे देश के प्रक्षियात प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी जी हमारे साथ रूबर हो रहे जा रहे हैं एक बार जोड़ दालिया नरेंद्र मोधी जी के लिए जय बाबा के दार जय बाबा के दार जय बाबा के दार बेभी आभा से सुसजित इस पवित्र कारकम में हमारे साथ मंच पर उपस्तित सभी वरिष्ट महानुभाव इस पावन पवित्र भूमी पर पहुँचे हुए सभी सद्धालुगन आप सबको आदर पुर्वग मेरा नमस्कार आज सभी मठों, सभी बारा जोतिरलिंगों, अनेक शिवाले, अनेक शक्ति धाम, अनेक तिर्थ खेत्रों पर देश के घणमान्य महापुरुष, पुझ्य संतगण, पुझ्य संकराचारिय परंपरा से जुड़े हुए सभी बरिश्टस रशी मनशी और अनेक सरद्धालू भी देश के हर कौने में, आज केदावनात की इस पवित्र भूमी के साथ, इस पवित्र माहोल के साथ, ससरीर नहीं, लेकिन आत्मिक रूप से, वर्चुल माध्यम से, टेकनलोजी की मदद से, वो वहां से हमें आशिरवाद दे रहे हैं आप सभी आदी संकराचारे जी की समाधी की पुनस्थापना के साक्षी बन रहे हैं ये भारत की आध्यात्मिक समृत्थी और व्यापकता का बहुत अलोकिक दर्श्य है हमारा देश तो इतना विशाल है, इतनी महान रशी परंपरा है एक से बढ़कर एक तपस्वी आज भी भारत के हर कौने में आध्यात्मिक चेतना को जगाते रहते हैं ऐसे अनेक संतगण आध्येश के हर कौने में और यहां परी हमारे साथ जुड़े हुए हैं लेकिन संबोधन में अगर मैं सिर्फ उनका नामों लेक करना चाहूं तो भी शायद एक सप्ता कम पड़ जाएगा और अगर एकाद नाम छूट गया तो तो शायद मैं जीवन भर किसी पाप के बोज में दब जाऊंगा मेरी इच्छा होते हुए भी मैं इस समय सभी का नामों लेक नहीं करपा रहा हूं लेकिन मैं उन सब को आधर कुर्वक परणाम करता हूं वे जहां से इस कारकम में जुड़े हैं उनके आशिरवाद हमारी बहुत बड़ी शक्ति हैं अनेक पवित्र कार्य करने के लिए उनके आशिरवाद हमें एक शक्ति देंगे यह मेरा पूरा भरोसा है हमारे यहां कहा जाता है आवाहनम नजानामी नजानामी विसरजनम पूज़म चैवना जानामी चमस्व परमेश्वरम इसलिए मैं रदय से ऐसे सभी व्यक्तियों से माफि मांगते हुए इस पुन्य अवसर पर देश के कौने कौने से जुड़े संकराचारिय रिशिगान महान संत परंप्रा के सभी अन्यवाई आप सब को यही से परणाम करके मैं आपका आशिरवाद मांगता हूँ साथियों हमारी उपनिशदों में आदी संकराचारिय जी की रचनाओं में कई जगह नेती नेती जब भी देखो नेती नेती एक ऐसा भाव विश्व नेती नेती कहकर एक भाव विश्व का विस्तान दिया गया है राम चरीत मानस को भी अगर हम देखें तो उसमें भी इस बात को दोहराया गया है अलग तरीके से कहा गया है राम चरीत मानस में कहा गया है कि अभी गत अकत अपार अभी गत अकत अपार नेती नेती नित निगम कह अर्थात कुछ अनुभव इतने अलोकिक इतने अनंत होते हैं कि उन्हें शब्दों से व्यक्त नहीं किया जा सकता बाबा केदार नात की सरन में आकर जब भी आता हूं यहां के कन कन से चुड़ जाता हूं यहां के हवाएं यहमाले की चोटिया यह बाबा केदार का सानिद्य नजाने कैसी अनुभुती की तरफ फीच के लिए चला जाता है जिसके लिए मेरे पास शब्द है ही नहीं दिपावली के पवित्र पर्व पर कल मैं सीमा पर अपने सहिनिकों के साथ था और याद तो यह सहिनिकों की भूमी पर हूं मैंने त्योहारों की खुशियां मेरे देश के जवान बीर सहिनिकों के साथ बाटी देश वाशुओं का प्रेम का संदेश देश वाशूओं के उनके प्रतिस्रधा देश वाशूओं के उनके आशिरवाद आशिरवाद एक सो तीस करोड आशिरवाद लेकर के मैं कल्टसेना के जवानों के बीच गया था और आज मुझे गोवर्धन पुजा के दीन और गुजरात के लोगों के लिए तो आज नया वर्ष है गोवर्धन पुजा के दीन केदार नाज्जी में दर्षन पूजन करने का मुझे सववाग्य मिला है बाबा केदार के दर्षन के साथ ही अभी मैंने आदी संकराचारी जी की समाधिस्तान वहाँ कुछ पल बते मैंने बिताए एक दिव्य अनुभूती का वो पल था सामने बैठते ही लग रहा था कि आदी शंकर के आखों से वो तेज बुंज्य वो प्रकाश बुंज्य प्रवाईत हो रहा है जो भव्य भारत का विश्वास जगा रहा है संकराचारी जी की समाधि एक बार फीर और अधिक दिव्य अस्वरूप के साथ हम सब के बीश है इसके साथ ही सरस्वती तट पर घाट का निर्मान भी हो चुका है और मंदा किनी पर बने पूल से गरूर चटी उस मार को भी सुगम कर दिया गया है और गरूर चटी का तो मेरा विश्व नाता भी रहा है यहां एक दो लोग हैं पुराने जो पहचान जाते हैं मैंने आपके दर्शन किये मुझे अच्छा लगा साथू तो चलता भला यानि पुराने लोग तो चले गए हैं कुछ लोग इस थान को छोड़के चले गए हैं कुछ लोग इस धरा को छोड़कर के चले गए अब मन्दा किनी के खिनारे बाड से सुरक्षा के लिए जिस दिवार का निर्मान किया गया है इसे सरधारों की आत्रा अब और सुरक्षित होगी तीर्थ पूरी वहत्तों के लिए नए बने आवासों से उन्हें हर मौसम में सुविदा होगी भगवान केदारनात की सेवा उनके लिए अब कुछ सरल होगी कुछ आसान होगी और मैंने तो पहले देखा है कभी प्रकृतिक आपद आ जाती थी यात्री यहां फस जाते थे तो इन पूरोहितों की घरों में ही एक एक कमड़े में इतने लोग अपना समय बिताते थे और मैं देखता था था कि हमारे पूरोहित खुद बाहर ठंड में ठिठूरते थे लेकिन अपनी जो यजमान आते जो अपने उनकी चिंता करते थे मैंने सब देखा हुआ है उनके भक्ति भाव को मैंने देखा हुआ है अब उन मुसीबतां से उनको मुक्ति मिलने वाली है साथियों आज यहां यात्री सेवाओं और सुविधाओं से जुड़ी कई योजनाओं का सिलान्याद भी हुआ है परियक्तक सुविधा केंद्र का निर्माण हो यात्रियों की और इस इलाके के लोगों की सुविधा के लिए आधुनिक अस्पताल हो सारी सुविधाओं वाला अस्पताल हो रें शेंटर हो यह सभी सुविधा स्रधालों के सेवा का माद्यम बनेगी उनके तिर्थाटन को अब कस्त से मुक्त केदार से युक्त जैब होले के चन्रों में लीन होनेगा यात्रियों के एक सुखत अनुभव होगा साथियों बरसों पहले कि जिस तरह का अपनिय था कि मैं मुख्यमिंत्री तो गुजरात का था लेकिन कि मैं अपने आपको रोक नहीं पाया था कि मैं यहां दोड़ा चलाया था मैंने अपनी आँखों से उस तबाही को देखा था उस दर्द को देखा था जो लोग यहां आते थे वो सोचते थे कि क्या अब यह हमारा केदार धाम यह हमारा केदार पुरी फिर से उठ खड़ा होगा क्या लेकिन मेरे भीतर की आवाज कह रही थी यह पहले से अधीक आन बान शान के साथ खड़ा होगा और यह मेरा विश्वास बाबा केदार के कारण था आदी संकर की साधना के कारण था रुश्यों मुनियों की तपस्यां के कारण था लेकिन साथ-साथ कच के भुकम के बाद कच को खड़ा करने का मेरे पास अनुभव भी था और इसलिए मेरा विश्वास था और आज वो विश्वास अपनी आँखों से साकार हुआ देखना इससे बड़ा जीवन का क्या संतोष हो सकता है कि मैं इसे अपना सवभा के मानता हूं कि बाबा के दार ने कि संतों के अशिरवाद ने कि इस पवित्र धर्ती ने जिस मिट्टी ने जिसकी हवाओने कभी मुझे पाला पोसा था उसकी है सेवा करने का सवभाग मिलना इससे बड़ा जीवन का पुन्य क्या होता है इस आधी भूमी पर सास्वत के साथ आधुनिक्ता का ये मेल विकास के ये काम भगवान संकर की सहज कुर्पा का ही परनाम है ये इश्वर नहीं क्रडिट ले सकता इंसान क्रडिट नहीं ले सकता इश्वर कुर्पा ही इसकी हगधार है मैं इस पुनित प्रयासों के लिए उत्राखन सरकार का हमारे उर्जावान नौजवान मुख्यमंत्री धामी जी का और इस कामों की जिम्मेदारी उठाने वाले सभी लोगों का भी आज रदय से धन्यवाद करता हूं जिन्होंने एडी चोटी का जोर लगा करके इस सपनों को पूरा किया है मुझे पता है यहां बर्फबारी के बीच भी किस तरह याने पुरा साल भर काम करना मुश्किल है यहां बहुत कम समय मिलता है लेकिन बर्फबारी के बीच भी मेरे हमारे सर्मिक भाई बहन जो पहड़ों के नहीं थे बहार से आये थे वे यह इश्वरिय कार्य मान करके बर्फबर्शा के बीच भी माइनस टेंपरेचर के बीच भी काम छोड़कर के जाते नहीं थे काम करते रहते थे तब जा करके ये काम हो पाया है मर मन्हा लगा रहता था तो मैं बीच पीच में ड्रॉन की मदद से टेक्वनलोजी की मदद से मेरे दफ्टर से यहां का पूरा मैं यह एक प्रगार से वर्चुल याता करता था लगातार मैं उसकी बारिक्यों के देखता सा काम कितना पहुंचा महने पर पहले कहां थे इस महने कहां पहुंचे लगातार देखता था मैं केदान रात बंदिर के सभी रावल और सभी पुजारियों का भी आज विशे इस रुट से आभाद प्रकरतना चाहता हूं क्योंकि उनके सकानात पक रवये के कारण उनके सकानात पक प्रयासों के कारण और उन्होंने परंप्राओं का जो महारा मारदर्शन करते रहे उसके कारण हम इसको इस पुरानी विरासत को भी बचा पाए और आधुलिता भी ले पाए और इसके लिए मैं पुजारियों का रा बहार व्यक्तर करता है आदी संकराचारिय जी के विशे में हमारे विद्वानों ने कहा है संकराचारिय की जलिये हर विद्वान ने कहा है शंकरो शंकरह शाक्षाद अर्थाथ आचारिय संकर शाक्षाद भगवान संकर का ही श्वरूप थे ये महिमा ये देवत्व आप उनके जीवन के हर चन हम अनभव कर सकते हैं उसकी तरब ज़रा नजर करें तो शारी स्प्रूतिया सामने आ जाती है चोटी सी उम्र में बालक उम्र में अध्भूत बोध बाल उम्र से ही सास्त्रों का ज्ञान का विज्ञान का निरंतर चिंतन और जिस उम्र में एक साधारन मानवी साधारन रूप से संसार की बातों को थोड़ा देखना समझना शुरू करता है थोड़ी जागरूति का प्रारम होता है उस हुमर में उस हुमर में वो प्यदान्त की गहराई को उसकी गुढ़ारत को सांगो पांग विवोईचन उसकी व्याख्या अभीरत प्रुप से क्या करते थे यह संकर के भीतर साक्षात संकरत्व का जागरण के सिवा कुछ नहीं हो सकता है यह संकरत्व का जागरण था यहां संस्क्रीत और वेदों के बड़े बड़े पंडीत यहां भी बैठे हैं और वर्चुली भी हमारे साथ जूड़े हैं आप जानते हैं कि संकर का संस्क्रीत में अर्थ बड़ा सरल है शंकर का अर्थ संस्क्रीत में होता है शंकरोती संस्क्र है यानि जो कल्यान करे वही शंकर है इस कल्यान को भी आचार्य संकर ने प्रत्यक्ष प्रमानित कर दिया था उनका पूरा जीवन जितना असाधरन था उतना ही वो जनसाधरन के कल्यान के लिए समर्पित थे भारत और विश्व के कल्यान के लिए अहर नीश अपनी चेतना को समर्पित करते रहते थे जब भारत राग द्वेश के भवर में फस करके अपनी एक जुड़ता को खो रहा था तब यानि कितना दूर का संत देखते हैं तब संक्राचायरी जी ने कहा था नमे द्वेश रागो नमे द्वेश रागो नमे लोबमो मदो नईव मे नईव मात्सर्य भाव अर्थात राग द्वेश लोबमो इर्शा अहम ये सब हमारा स्वभाव नहीं है जब भारत की जाती पंत की सिमाओं से बहार देखे की शंकाओं आशंकाओं को उपर उठने की मानव जात को जुर्रत थी तब समाज में चेतना फुकी रादी शंकरें कहां नमे मृत्य शंकाओं नमे जाती बेदह यानि नास विनास की शंकाएं जात पात के भेद से हमारी परंपरा का कोई लेना देना नहीं है हिस्सा नहीं है हम क्या है हमारा दर्शन और विचार क्या है ये बताने के लिए आदी शंकर ने कहा चिदानन्द रूप चिदानन्द रूप शिवोहम शिवोहम चिदानन रूप शिवोहम शिवोहम अर्थात आनंद स्वरूप सीव हम ही है जीवत्व से ही सीवत्व है और अद्वैत का सिध्धान कभी-कभी अद्वैत के सिध्धान को समझाने के लिए बड़े-बड़े ग्रंथों की जरूर पड़ती है मैं तो इतना विद्वान नहीं हूँ मैं तो सरल भाजा में अपनी बात समझता हूँ और मैं इतना ही कहता हूँ जहां अद्वैत नहीं है वही तो अद्वैत है संकरा चैरे जी ने भारत की चेतना में फिर से प्रान फुके और हमें हमारी आर्थिक परमार्थिक गुन्नति का मंत्र दिया उन्होंने कहां ज्ञान भी ही ना देखिए ज्ञान की उपास ना क्या महिमा हमारे कितरा महत्व रखता है ज्ञान भी ही नहां सर्वमतेन मुक्तिम न भटती जन्मशतेन यानिगी दूख कष्ट और कठिनाईयों से हमारी मुक्ति का एक ही मार्ग है और वो है ज्ञान भारत की ज्ञान की विज्ञान और दर्सन की जो कावातीत परंपरा है उसे आदि संकराचार जी ने फिर से पुनर जिवित किया चेतना भर दी साथियों एक समय था जब अध्यात्म को धर्म को केवल रूठियों से जोड़कर कुछ ऐसी गलत मर्यादा और कल्पनाओं में जोड़कर देखा जाने लगा था लेकिन भारतिय दर्सन तो मानव कल्यान की बात करता है जीवन को पुर्णता के साथ होलिस्टिक एप्रोच के साथ होलिस्टिक वे में देखता है आदी संकराचारी जी ने समाज को इस सत्य से परिचित कराने का काम किया उन्होंने पवीत्र मठों की स्थापना की चार धामों की स्थापना की द्वादर जोतिरंगों का उनर जागृति का काम किया उन्होंने सब कुछ त्याग कर देश, समाज और मानवता के लिए जीने वालों की एक ससक्त परंपरा खड़ी की आज उनके अधिश्टान भारत और भारतियता का एक परकार से संबल पहचान बने हुए है हमारे लिए धर्म क्या है धर्म और ज्ञान का संबंध क्या है और इसलिए तो कहा गया है अथातो ब्रह्म जिग्यासा अथातो ब्रह्म जिग्यासा इसका मंत्र देने वाली उपनिशदिय परंपरा क्या है तो हमें पल प्रतिपल प्रस्ण करना सिखाती है और तभी तो बालग नची केता यम के तरवार में जा करके यम के आँख में आँख मिला करके पूछ देता है यम को पूछ देता है मृत्यू क्या है बताओ प्रस्ण पूछना ज्ञान अरजित करना अथातो धर्म जिग्यासा हमारी इस विरासत को हमारे मठ हजारों सालों से जीवित रखे हुए हैं उसे समर्द कर रहे हैं संस्कृत हो संस्कृत भासा में वैदी गणी जैसे विज्ञान हो इस मठों ने हमारे संक्राचेरी किस परंपरा ने इन सब का सवरक्षन कर पीडी दर पीडी मार्ग दिखाने का काम किया है मैं समझता हूँ आज के इस दोर में आदी संक्राचारी जी का सिध्धाम और जादा प्रासंजगी हो गए हैं साथियों हमारे यहां सदियों से चार धाम यात्रा का महत्व रहा है द्वादस जोति लिंक के दर्शन की सक्ति पिठों के दर्शन की अस्त मिनाय जी के दर्शन की यह सारी यात्रा की परंपरा यह तिर्थाटन हमारे यहां जीवन कान का हिस्सा माना गया है यह तिर्थाटन हमारे लिए सरक सैर सपाटा परियटन बर नहीं है यह भारत को जोडने वाली भारत का साक्षात कराने वाली एक जीवन्त परंपरा है हमारे यहां हर किसी को है कोई भी वक्ती होगा उसकी इच्छा होती है कि जीवन में कम से कम एक बार चार धाम जरूर हो लें द्वादर जोतिलिंग का दर्शन जरूर कर लें मा गंगा में एक बार डुपकी जरूर लगा दे पहले है हम घर में बच्चों को सुरू से ही सिखाते थे परंपरा थी बच्चों को घर में सिखाय जाता था सव राष्ट्रे सो मना था चा स्रीशहले मली का जुनरम बच्चपन में सिखाय जाता था व्लादस जोतिलिंग का ये मंत्रा गर बैठे बैठे एक ब्रहत भारत का विशाल भारत का हर दिन यात्रा करा देता था बच्चपन से ही देश के इस अलग-अलग हिस्सों से जुडाव एक सहज समस्कार बन जाता था ये आस्था ये विचार पूरब से पस्चिन तक उत्तर से दच्चिन तक भारत की एक जीवित इकाई में बदल देता है राष्ट्य एक्ता की ताकत को बढ़ाने वाला एक भारत स्रेश्ट भारत का भव्य दर्शन सहज जीवन व्यवस्ता का हिस्सा था बावा के दारनात के दर्शन करके हर स्रधालू एक नई उर्जा लेकर जाता है साथ क्यों आदि संक्राचारी की विरासत को इस चिंतन का आज देश अपने लिए एक प्रेणा के रूप में देखता है अब हमारी संस्कृति के हमारी स्विरासत को आस्ता के केंद्रों को इसी गवरव भाव से देखा जा रहा है जैसा देखा जाना चाहिए था आज अयोध्या में भगवान स्री राम का भव्य मंदीर पूरे गवरव के साथ बन रहा है आयोध्या को उसका गवरो सद्यों के बाद वापस मिल रहा है अभी दो दिन पहले आयोध्या में दिपोत्षव का भव्य आयोजन और पूरी दुनिया ने उसे देखा है भारत का प्राचिन सांस्कृतिक स्वरूप कैसा रहा होगा आज हम इसकी कल्प ना कर सकते हैं इसी तरह उत्तर प्रदेश में ही कासी का भी काय कल्प हो रहा है विश्वनात धाम का कार्य बहुत तेज गती से अब तो प्रूर्णता की तरब आगे बढ़ रहा है बनारस में सारनात नदिग में कुशिनगर बोध गयां यहां सब जगा पे एक बुद्ध सरकीट के अंतर राष्टिये परियवेट तरणने को आकर्शित करने के लिए विश्व के बुद्ध के भक्तों को आतकर्शित करने के लिए एक बहुत तेजी से काम चल रहा है भगवान राम से जुड़े जितने भी तिर्सस्थान है उनको भी जोड़ करके एक पूरा सरकीट बनाने का काम भी अचल रहा है मत्रा प्रंदावन में भी विकास के साथ साथ यहां की सुचीता पवित्रता को लेकर संतों की अधुनिक्ता के तरब मोड दिया जा रहा है इतना सब आज इसलिए हो रहा है क्योंकि आज का भारत आदी संक्राचेरे जैसे हमारे मनिश्यों के निर्देशों में स्रद्दा रखते हुए उस पर गवरों करते हुए आगे बढ़ रहा है साथियों इस समय हमारा देश आधादी का अमृत महोसव भी मना रहा है देश अपने भविच्छे के लिए अपने पुनर निर्माड के लिए नए संकल्प ले रहा है अमृत महोसव के इस संकल्पों में से आधी संक्राचेरे जी को हमें प्रकार्दे अपनी बहुत बड़ी प्रेणा के रुप में देख सकते हैं अपदेश अपने लिए बड़े लक्षत तयार करता है कठीन समय और सिर्फ समय नहीं समय की सिमा भी हम निधारी करते हैं तो कुछ लोग कहते हैं कि इतने कम समय में यह सब कैसे होगा कभी कभी लोग यह भी कहते हैं यह होगा भी के नहीं होगा और तब मेरे भीतर से एकी आवाज आती है 130 करोर देश वासों के आवाज मिज़े सुनाई देती है और मेरे मुह से यही निकलता है एकी बात निकलती है समय के दाइरे में बंद कर भैभीत होना अब भारत को मंजूर नहीं है आप देखिए आदी संकनाचार जी को छोटी सी आयो थी छोटी सी आयो थी घर बार परिवार छोड़ दिया सन्यासी बन गए कहां केरल का कालरी ओर कहां केदार कहां से कहां चल पड़े सन्यासी बने बहुत ही कम आयो में इस पवित्र भूल में उनका शरीर इस धर्ती से विलीन हो गया अपने इतने कम समय में उन्होंने भारत के भुकोल को चैतन ने कर दिया भारत के लिए नया भविश्य गर दिया उन्होंने जो उर्जा प्रदिवलित की वो आज भी भारत गतिबान बनाये हुए है आने वाले हजारों साल तक ये गतिबान बनाये रखेगी इसी तरह स्वामी विवेकरंची को देखिए स्वाधिंता संग्राम में अनेक अनेक सेनानियों को देखिए ऐसी कितनी ही महान आत्माएं महान विवूतियां इस धर्ति पर आकर यहां प्रकट हुई जिनोंने समय की सिमाओं का उलंगन कर छोटे से कालखन में कई-कई यूगों को गड़ दिया ये भारत इन महान विवूतियों की प्रेड़ा ओपर चलता है हम सास्वत को एक प्रकार से स्विकार करते हुए हम क्रिया सिल्ता पर विश्वास करने वाले लोग है इसी आप विश्वास को लेकर देश आंच इस अमुरुत काल में आगे बढ़ रहा है और ऐसे समय में मैं देश्वासियों से एक और आग्रह करना चाहता हूं स्वाधिन्ता संग्राम से जुड़े अईतिहास्तिक स्थानों को देखने के साथ साथ ऐसे पवित्र स्थानों को पगी जादा से जादा जाएं नई पीड़ी को ले करके जाएं परीचित कराएं माँ भारती का साथ चात्कार करें हजारों साल की महान परंपरा की चेत्रा का अनुभूती करें आजादी के अमृत काल में स्वतंत्रता आजादी का ये भी एक महोत्सव हो सकता है हर हिंदुस्तानी के दिल में हिंदुस्तान के हर कौने कौने में हर कंकर कंकर में शंकर का भाव जग सकता है और इसलिए निकल पढ़ने का ये समय है जिनोंने गुलामी के सैंकडों वर्षों के कालखन में हमारी आस्था को बांद करके रखा हमारी आस्था को कभी खरोच जग नहीं आने दी गुलामी के कालखन में ये छोटी सेवा नहीं थी कि आज हादी के कालखन में उस महान सेवा को उसको पूझना उसके तरपन करना वहां तप करना साधना करना क्या हिंदुस्तानी का नागरिक का करतप्य नहीं है और इसलिए मैं कहता हूँ एगनागरिक के तौर पर हमें इन पविश्थ सानों को भी दर्शन कर लिग लिए जाना चाहिए उन सानों की महिमा को जानना चाहिए साथियों देव भूमी के प्रति असीम सद्धा रखते हुए यहां की असीम संभावना उपर विश्वास करते हुए आज उत्रा घंकी सरकार यहां विकास के महा यग्य से जुड़ी है पूरी ताकप से जुड़ी है चार धाम सडक परियोजना पर तेजी से काम हो रहा है चारो धाम हाइवे से जुड़ रहे हैं बविश्य में यहां केजार नाजी तक स्रधालू केवल कार के जरी आ सके इससे जुड़ी प्रक्रिया भी सुरू हो गई है यहां पांस में हो पवित्र हेमकुन साहब जी है हेमकुन साहब जी के दर्शन आसान हो इसके लिए वहां भी रॉप्पे बनाने की दिशा में काम तैयारिया चल रही है इसके अलाबा रिजिकेश और कन प्रया को रेल से भी जोड़ने का प्रयास हो रहा है अभी मुक्हिमंती ची कहते थे पाड़ के लोगों को तो रेल देखना भी दुश्कर होता है अब रेल पहुंच रही है दिल्ली देहरादुन हाइवे यह बनने के बाद देहरादुन से दिल्ली आने वालों के लिए समय और कम हो जाने वाला है इस सब कामों को उत्राखन को उत्राखन के परियतन को बहुत बड़ा लाब मिलने वाला है और मेरे शब्द उत्राखन के लोग लिक करके रखे जिस तेज गती से इंफ्रस्ट्रक्टर बन रहा है पिछले सो साल में जितने यात्री हाँ आये हैं आने वाले दस साल में उससे भी जादा आने वाले आप कल्पना कर सकते हैं यहां की अर्थ बबस्ता को कितनी बड़ी ताकत मिलने वाली हैं एकीस्वी सताथी का है तीसरा दसक यह उत्तराखन का दसक है मेरे शब्द लिख के रखिये मैं पवित्र धर्ति पर से बोल रहा हूं हाल के दिनों में हमने सभी ने देखा है कि किस किस तरह चार धाम याता आने वाले सरद्धालों के संख्या लगातार रेकॉर्ड तोड रही है और कोरान न यह कोविड न होता तो न जाने यह संख्या कहां से कहां पहुँच गई होती है उत्राखंड में मुझे यह भी बहुत खुशी हो रही है खास करी मेरी माताएं बहने और पहण में तो माताओं बहनों की ताकत का इक अलग ही सामर्थ होता है जिस प्रकार से उत्राखंड के छोटे छोटे स्थामों पर प्रकृति की गोद में होमस्टे का नेटवर्ग बन रहा है सेंकडो होमस्टे बन रहे हैं माताएं बहने और लोग भी जयात्री आते हैं बेबी होमस्टे को पसंद करने लगे हैं रोजगार भी मिलने वाला है स्वाविमान से जीने का आउसर भी मिलने वाला है यहां की सरकार जिस तरफ विकास के कार्यों में जुटी है कि इसका और एक लाग हुआ है यहां गौना तो हमेशा दूनते थे पहाड का पानी और पहाड की जवानी कभी पहाड के काम आती नहीं मैंने इस बात को बदला है अब पानी भी पहाड को काम आएगा जवानी भी पहाड को काम आएगी पलाएन रुकना है एक के बाद एक जो निर्णय हो रहे हैं पलाएन रुकना है मान के चलिये सात्यों मेरे नवजवान दोस्तों यह दसक आपका है उत्तरा खंड का है उज्वल भविश्य का है बाबा केदार के अश्यरवाद हमारे साथ है यह देव भूमी मात्र भूमी की रक्षा करने वाले अनेकों वीर बेटे बेटियों की यह जन्मस्थली भी है यहां का कोई घर कोई गांव ऐसा नहीं है जहां पराक्रम की कोई गांथा का परिचे नहों आज देश जिस तरह अपनी सेनाओं का आधुनी करन कर रहा है उन्हें आत्मनिर्भर बना रहा है उससे हमारे वीर सैनिकों की ताकत और बढ़ रही है आज उनकी जरुरत को उनकी अपेक्षाओं को उनके परिवार की आवश्यक्ताओं को बहुत प्रात्थिक्ता देख करके काम किया जा रहा है यह हमारे ही सरकार है जिसने वन रेंग वन पेंशन की चार दसक पुरानी मांग को पिछली शताबदी की मांग इस शताबदी में मैंने पुरी की मुझे संतोष है मेरे देश की सेना के जबानों के लिए मुझे सेवा करने का मोका मिला है इसका लाग तो उत्राखन के करीब परी हजारों परिवारों को मिला है निवरूत तसाहिनिक परिवारों को मिला हुआ है साथियों उत्राखंड ने कोरोना के खलाब लड़ाई में जीत तरह का अनुसासन दिखाया वो भी बहुत अभिनंदनी है सरानी है बवगोलिक कठिनाईयों को पार कर आज उत्राखंड ने उत्राखंड के लोगों को सत्प्रतिशत सिंगल डोज का लक्ष हासिल कर लिया है ये उत्राखंड को ताकत का दर्शन कराता है उत्राखंड के जामर्तों को दिखाता है और जो लोग पहड़ों से परिचे हैं उनको पता है कि ये काम आसान नहीं होता है गंटों गंटों तो पहाड की चोटियों पर जा करके दो या पांच परिवार को वैक्षिनेशन दे करके रात रात चल करके घर पहुंचना होता है कर्ष्ट कितना होता है बैंदाड लगा सकत उसके बाद भी उत्राखन ने काम किया है क्यों उत्राखन के एक एक नागिरित की जिंदगी बचानी है और इसके लिए मुख्यमंतरी जी आपको आपकी टीम को में बढ़ाई देता को आज मुझे भी स्वाथ है कि जितनी उचाईयों पर उत्राखन बचा है जितनी उचाईयों पर उत्राखन बसा है उससे भी जादा उचाईयों को मेरा उत्राखन हासिल करके रहेगा बाबा के दार की भुमी से आप सब के आशिरवाद से देश के कोने कोने से संतों के महंतों के रुष्यों के मुनियों के आचारियों के आशिरवाद के साथ आज इस पवित्र धर्ती से अनेक संकल्पों के साथ हम आगे बढ़ें आज आज इक अम्रुत महोत्सों में देश को नई उचाई पर ले जाने का संकल्प हर कोई करे दिवाली के बाद एक नया उमंग नया प्रकास नहीं वुर्जा हमें नया करने की ताकत दें मैं एक बार फिर बगवान के दारनाथ के चर्णों में आदि संकराचारी जी के चर्णों में प्रणाम करते हुए आप सभी को मैं एक बार फिर दिवाली के इस महा पर्व से लेकर के छड़ पूजाता है अनेक परवा आ रहे हैं अनेक परवों के लिए अनेक अनेक शुब कामनाय देता हूं मेरे साथ प्यार से बोलिए भक्ती से बोलिए जी भर करके बोलिए जै केदार जै केदार जै केदार जै केदार तन्यवार आपका बहुत बहुत धन्यवाद माने ने प्रधान मंत्री जी आपने अपना भव मूले समय आज से भूमी के लिए निकाला केदार नात्य पुने निर्मान कारियों की योजनाओं के लोकार पर नौचिला नियास के लिए निकाला पुने अब सभी को धन्यवाद मंचा सीन महानुभू बावों का भी बहुत बहुत धन्यवाद अंत में है के न चाहूँगी की रासंगर्श की जो चलता है वही संसार को बडलता है जिसने रातों से जंग जीती है आखिर सूर्य बनकर वही निकलता है एक वारत माता की भारत माता की धन्यवाद नह पर रहो कि आए साथ किस अजय हुआ जय हुआ हुआ है जए से नह घर पाल कर रहा हुआ है। कर दो सुप्सकों कर जो दो